बदन को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। बदन जो है वो शरीर को कहा जाता है, तो शरीर को इंग्लिश में आप बॉडी कह सकते हैं, B O D Y body. और जो बदन दर्द होता है यानी कि हमारे शरीर में जो दर्द होता है उसे आप बॉडी पेन कह सकते हैं, बॉडी पेन। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसके बदन में दर्द का एहसास हो रहा था तो आप कह सकते हैं he was feeling pain in his body, he was feeling pain in his body. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह अपने बदन की देखभाल के लिए नियमित व्यायाम करता है तो आप कह सकते हैं he does regular exercise to take care of his body, he does regular exercise to take care of his body.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।